Gujarat के भावनगर में विभिन्न धार्मिक त्योहारों को भक्ति भाव से मनाया जा रहा है, जिसमें बड़ी संख्या में लोग आस्था से जुड़ रहे हैं।
गुजरात के भावनगर में इन दिनों अलग अलग त्योहारों को भारी उत्साह के साथ भक्त मना रहे हैं। विघ्नहर्ता गणेश जी का गणेश चतुर्थी के पावन अवसर पर यहाँ आगमन हुआ है। इस मौके पर विभिन्न पंडालों, शेरी मोहल्ले और घर घर में गणेश जी की स्थापना हुई है। भावनगर में डीजे के सुरताल पर गणेश जी की भव्य गणेश प्रतिमाओं का आयोजन किया गया, जो 10 दिनों तक जारी रहेगा। भावनगर के पानवाड़ी का राजा, सरिता सोसाइटी, कालियाबीड़, भगवती सर्कल जैसे कई इलाकों में पारंपरिक रूप से सालों से गणेश उत्सव मनाया जाता है, जिसका उत्साह अलग ही होता है। भावनगर के कालियाबीड़ में मढुली मित्र मंडल आयोजित गणेश महोत्सव और भावनगर के मेघाणी सर्कल इलाके में आयोजित महाकाली मित्र मंडल द्वारा गणेश महोत्सव के भव्य आयोजन किए गए हैं।
મહાકાળી મિત્ર મંડળ ટ્રસ્ટ અમારું આખું ગ્રુપ ચલાવીએ છીએ. 6 વર્ષથી સતત ગણપતિ ઉત્સવ કરતા આવ્યા છીએ. અલગ અલગ થીમ ઉપર કરીએ છીએ. આ 7મા વર્ષ છે અમારું ગણપતિ ઉત્સવનું. અને દર વખતે અમે ઇકો ફ્રેન્ડલી ગણપતિ બનાવડાવીએ છીએ, માટીની મૂર્તિ. અને આ મૂર્તિ બોમ્બેમાં બનાવીએ છીએ અમે. અને આ મૂર્તિ બનતા સમય મહિનાથી સવા મહિના જેવો લાગે છે સતત. અને આ કારીગરી બધા બોમ્બેના જ છે. આ મૂર્તિ તૈયાર થઈ અને અહીંયા પંડાળમાં ગઈકાલે આવી ગઈ છે. તો દરેક ભાવિક ભક્તજનોને દર્શન કરવા અમારી નમ્ર અપીલ છે.
શ્રી મહાકાળી માતાજી મિત્ર મંડળ ટ્રસ્ટ છેલ્લા 6 વર્ષથી સતત ગણપતિ ઉત્સવનું આયોજન કરી રહ્યું છે. આ વર્ષે 7મા વર્ષે પણ ખૂબ ભવ્યથી ભવ્ય આયોજન શ્રી મહાકાળી માતાજી મિત્ર મંડળ ટ્રસ્ટ દ્વારા કરવામાં આવી રહ્યું છે. ત્યારે અમે લોકો ભાવાણીની જનતા માટે એક નવી અને અલગ થીમ લઈને આવી રહ્યા છીએ. આ થીમની અંદર તમામ લોકોને ખૂબ રસપ્રદ જાગે અને જે લોકોને નવીનીકરણ કાંક લાગે ભાવનગરની માટે એવી વસ્તુ લઈને અમે આવી રહ્યા છીએ. તો ભાવનાની તમામ ધર્મપ્રેમી જનતાને વિનંતી છે કે આ શ્રી મહાકાળી માતાજી મિત્ર મંડળ ટ્રસ્ટ દ્વારા જે આયોજિત ગણપતિ છે એની અંદર તમામ લોકોને અમારું ભાવભર્યું આમંત્રણ છે. સાથે સાથે તમામ લોકોને જણાવવાનું કે અમે દર વર્ષે ઇકો ફ્રેન્ડલી મૂર્તિ અહીં સ્થાપન કરીએ છીએ અને આમનું 11 દિવસ પછી અમે વિસર્જન કરીએ છીએ. આ મહાકાળી માતાજી મિત્ર ટ્રસ્ટ દ્વારા આયોજિત અલગ અલગ કાર્યક્રમોનું આયોજન કર્યું છે.
भावनगर के कोलियाक निष्कलंक महादेव के समंदर किनारे पर ऋषि पंचमी के मौके पर समुद्र स्नान के लिए हजारों की संख्या में लोग उमड़ पड़े। भावनगर से 30 किलोमीटर दूर स्थित कोलियाक के समुद्र में विराजमान निष्कलंक महादेव के सानिध्य में ऋषि पंचमी के मौके पर समुद्र स्नान और पितृ तर्पण जैसे धार्मिक विधि विधान को अंजाम दिया गया। समुद्र किनारे पर अपने स्वजनों की पितृ तर्पण विधि आस्था के साथ की गई। इस दिवस पर समुद्र स्नान की विशेष महत्ता है। माना जाता है कि 5 पांडवों द्वारा यहाँ शिवलिंग की स्थापना की गई थी और उसी की पूजा अर्चना का विशेष महत्व है। बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं के समंदर किनारे पर उमड़ने से चुस्त पुलिस बंदोबस्त भी तैनात किया गया।
वहीं भावनगर में सिंधी समाज के चालीसा व्रत की आज श्रद्धा के साथ पूर्णाहुति की गई। इस मौके पर आस्था और श्रद्धा के साथ भव्य शोभा यात्रा का आयोजन किया गया। दरअसल भारत और पाकिस्तान के हिस्से के बाद पाकिस्तान में बसने वाले सिंधी समाज के लोग भारत आ गए थे। ये लोग भावनगर में समंदर किनारे से पहुंचे थे और उसी वक्त से भावनगर के अलग अलग इलाकों में रह रहे सिंधी समाज द्वारा विभिन्न धार्मिक आयोजन किए जाते हैं। यहाँ झूलेलाल के मंदिर की स्थापना भी की गई है और इसी क्रम में यहाँ चालीसा व्रत शोभा यात्रा के साथ संपन्न किया गया। इस मौके पर भजन कीर्तन समेत के धार्मिक आयोजनों में बड़ी संख्या में सिंधी समाज के लोग शामिल हुए। कार्यक्रम में सिंधी समाज के धर्मगुरु साईं शेरवाला विशेष रूप से उपस्थित रहे। ये शोभा यात्रा शहर के अलग अलग इलाकों में घूमी और जूना बंदर पहुंचकर चालीसा व्रत का पारणा किया गया।
આજરોજ ચાલીસા વ્રતની પૂર્ણાહુતિ નિમિત્તે ભવ્ય શોભાયાત્રાનું આયોજન સિંધી સમાજ દ્વારા કરવામાં આવેલ છે. તેમાં સાંઈ શેરાવાલા આજે વિશેષ ઉપસ્થિતિ એમની છે અને આજે 40 દિવસના વ્રત પૂરા કરીને આજે તમામ સિંધી સમાજના જે લોકો વ્રત રાખેલા તે લોકો આજે પાલણા કરવાના છે. ઝૂલેલાલ ધામ જૂના બંદર રોડ ઉપર આ ભવ્ય કાર્યક્રમ થવાનું છે અને સાંજે 7 વાગે સમૂહ પ્રાર્થનાનું પણ આયોજન છે. તમામ શહેરવાસીઓનું, રાજ્યના લોકોનું અને દેશના લોકોનું કલ્યાણ થાય, સુખાકારી થાય તેના માટે સમૂહ પલ્લવ, સમૂહ પ્રાર્થનાનું આયોજન સાંજે 7 વાગે.
वडोदरा में आए दिन एक्सीडेंट की खबरें सामने आती ही रहती हैं। इसी तरह एक और हादसे की खबर नीलांबर सर्कल से सामने आई।
गुजरात के वडोदरा के गोत्री नीलांबर सर्कल पर एक भीषण सड़क हादसा सामने आया, जिसमें बच्ची को स्कूल छोड़ने जा रही महिला को सीमेंट भरे हुए मिक्सर मशीन ने चपेट में ले लिया। हादसे में बुरी तरह से घायल महिला की मिक्सर मशीन के नीचे दबकर मौत हो गई, जबकि हादसे में बच्ची को मामूली चोट पहुंची है, जिसे इलाज हेतु अस्पताल में भर्ती कराया गया है। घटना की जानकारी पाकर गोत्री पुलिस और परिवार मौके पर पहुंचे। घर की महिला की मौत के बाद परिवार मौके पर रोता बिलखता हुआ नजर आया। दरअसल रिहायशी इलाकों में भी ऐसे बड़े बड़े वाहन बेकाबू रूप से चलाकर लोगों की जान को खतरे में डाला जाता है। चश्मदीदों का ये भी कहना है कि डंपर चालक काफी नशे की स्थिति में था, जिसकी वजह से ये हादसा हुआ और महिला की डंपर के नीचे दबकर मौत हो गई है।
સૌથી પહેલા અમે અહીંયા સિગ્નલ પર અમે બધા ઊભા હતા, સિગ્નલ બંધ હતું અમારું.
અને આ ટ્રક વાળા ભાઈને આ બાજુ સેવાશ્રી બનીથી આવવું અને આ બેન પ્રિયા ટોકીજ બનીથી આવતા હતા. અને જે ડમ્ફર વાળો હતો એ સિગ્નલ બંધ હોવા છતાં એ ભાઈ સ્પીડમાં નીકળવાની કોશિશ કરતો હતો. એક એક્ટિવા પર એક લગભગ 3 કે 4 વર્ષની નાની છોકરી હતી અને એક બેન હતા, એ સ્કૂલમાં મૂકવા જતા હતા અને છોકરીને વાગ્યું છે અને બેન જે હતા એ મરી ગયા છે ઘટના સ્થળે જ. કેમ કે આગળનું વ્હીલ ચડી ગયું, આખું માથું ફાટી ગયું છે બેનનું. અને જે નાની છોકરી હતી એને અહીંયા હોસ્પિટલની અંદર દાખલ કરવામાં આવી છે. અને આ જે ડમ્ફર વાળો હતો એ ફૂલ પીધેલી હાલતમાં હતો. એના શેઠને અમે અહીંયાથી કેટલા બધા કોલ કર્યા, એ કોલ પણ ઉચકતો નથી. અને અલ્ટ્રાટેકનું હતું એવું અમને વાત જાણવા મળી છે. એનું ડ્રાઇવિંગ લાયસન્સ જોતા એકદમ નાનો હતો, કદાચ આપણને તો એવો વિચાર પણ ના આવે કે આ ટ્રક ડ્રાઈવર હશે, એટલો નાનો ટ્રક ડ્રાઈવર છે. એટલે સરકારશ્રીને અમારી એટલી વિનંતી છે કે બરોડાની અંદર જે અવારનવાર આવા એક્સિડન્ટો થતા હોય છે એમની ઉપર કડકમાં કડક કાર્યવાહી કરો. અને બરોડા પોલીસને એટલી અમારી નમ્ર અપીલ છે કે તમે જે આવા લુખ્ખા તત્વો છે એમને તમે ઢોર માર મારવામાં આવે કે કદાચ કોઈની બેન, દીકરી, ભાઈ કે ગમે તે પરિવાર બચી શકે. કેમ કે કદાચ એ બેનના ઘરવાળા આવ્યા હતા, એટલું બધું રડ રડ કકર કરતા હતા, આપણને પણ દયા આવી જાય તે જગ્યાએ. અને નાની છોકરી પણ બિચારી ઉપકી ગઈ હતી, કેમ કે 3 જ કે 4 જ વર્ષની હતી, એટલે અમે એને દવાખાનામાં દાખલ કરવામાં આવી છે.
कुछ भी कहने जैसा नहीं है, क्योंकि सर यहाँ पे ट्रैफिक की व्यवस्था पहले होनी चाहिए, या ये मेजर सर्कल बन चुका है यहाँ का। बस यही कहना है, ट्रैफिक वाले पुलिस वालों को सूद लेनी चाहिए कि इन चीजों ये बंद हो जाए। और क्या चाहिए इससे ज्यादा? कुछ नहीं चाहिए इससे ज्यादा, ये समस्या बंद हो जाए।
આ સર્કલ ઉપર ટ્રાફિક પોલીસ હોતી જ નથી. આ એક્સિડન્ટ અત્યારે થયો ત્યારે અત્યારે જોવામાં આવે છે ને આ સર્કલ પર કાયમ માટે ટ્રાફિક પોલીસ હોવી જ જોઈએ, જેથી કરીને આવા બનાવ બને નહીં. હા, આ દરરોજ બને છે. અને હમણાં થોડા મહિના પહેલા જ ડમ્પર ચાલક અંબિકા 400 એક્ટિવા ચાલકને છોકરાને મારી નાખેલો આવી રીતે કચડીને. અને આજે આ બીજી ઘટના અહીંયા બની છે આ જ વિસ્તારમાં, ગોત્રી પોલીસ સ્ટેશન વિસ્તારમાં જ. આવું અવારનવાર બને છે ને આના માટે કડક કાયદા કરો, ડમ્પર ચાલકોના લાયસન્સ ચેક કરો તમે.
गुजरात के अहमदाबाद में गणेश प्रतिमाओं के विसर्जन के लिए अलग अलग इलाकों में कृत्रिम तालाब बनाए गए हैं। कुदरती जल संसाधन दूषित न हो, इस आशय के साथ गुजरात के अलग अलग शहरों में कृत्रिम तालाब बनाए गए हैं। अहमदाबाद में भी भगवान गणेश की प्रतिमाओं का सुचारू विसर्जन हो सके, इस आशय के साथ अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन द्वारा अहमदाबाद के 7 जोन में 51 कुंड बनाए गए हैं, जहां गणेश विसर्जन की व्यवस्था की गई है। अहमदाबाद की साबरमती नदी में विसर्जन न किया जाए, इस आशय के साथ कृत्रिम तालाब बनाकर गणेश विसर्जन की व्यवस्था की गई है, जहां 1.5 दिन के गणपति का श्रद्धा से विसर्जन किया गया।
ठीक से साफ करो, ऊपर ऊपर से नहीं।
BLDC मतलब बोरिंग लुकिंग। इसको साफ करके क्या फायदा?
इतनी बेइज्जती। Switch to RR Signature Designer BLDC fans, जो बोरिंग लुकिंग नहीं, वेरी स्टाइलिश लुकिंग है। RR Signature fans, आपके काम की बात।
Every new year we take a new year resolution. New year resolution का मतलब होता है upgrading your life, which means upgrading your lifestyle and upgrading your living space. And that is why the best choice is Trilogy by Courtyard. Trilogy by Courtyard. Finest architecture, world-class amenities, and a great space to live. Come check it out.
Bharat ले रहा है इलेक्ट्रिक अंगड़ाई।
क्यों ना हम साथ चले, साथ चले, साथ बढ़े, साथ बढ़े, देश मेरे, देश मेरे,
देश को ले जाए नई दिशा की ओर। आपका जॉय, भारत का जॉय।
हमें लड़की पसंद है।
कुंडली भी मिलती है भैया।
काफी हॉट है।
कोने कोने में हवा नहीं पहुंच रही। Switch to RR Signature Broadway fans with curved blades, जो हवा पहुंचाए कोने कोने में।
Feeling like a wow.
RR Signature fans, आपके काम की बात।
Welcome to Courtyard Palladium, 3 BHK large size apartments, જ્યાં તમને મળશે એક grand living room with an amazing view, સાથે એક comfortable dining area, a perfect kitchen for your perfect family. Now 3 bedrooms નો પહેલો bedroom with an amazing balcony view. સાથે the second bedroom, which is very comfortable, very cozy and has ample of sunlight. And now for the third and the master bedroom of this house. This is so amazing, so grand and so beautiful. Best વાત આ apartments ની એ છે કે અહીંયા તમને મળે છે walk through balcony. So now I'll see you in the living room. Let's go. This is amazing, right? Courtyard Palladium, 3 BHK large apartments near Earth Infinity in Bhaili. Don't forget to visit.
वडोदरा के नवलखी मैदान में गणेश विसर्जन के बीच बड़ा सा मगरमच्छ रेस्क्यू किए जाने से हड़कंप मच गया। वडोदरा के नवलखी मैदान में महानगर पालिका द्वारा गणेश विसर्जन के लिए कृत्रिम तालाब बनाए गए हैं, जहां आज 2.5 दिन का विसर्जन भी हो रहा है। इसी बीच नवलखी मैदान के परिसर से ही 5 फीट बड़ा सा मगरमच्छ रेस्क्यू किया गया है। दरअसल यहां चल रही बिजली विभाग की कार्यवाही के दौरान बड़ा सा मगरमच्छ देखे जाने से दहशत फैल गई। फौरन घटना की जानकारी वन विभाग और रेस्क्यू टीम को दी गई, जिन्होंने मौके पर पहुंचकर 5 फीट के बड़े से मगरमच्छ को पिंजरे में कैद कर लिया है।
નવલખી કૃત્રિમ તળાવની બાજુમાં જીઈબીના લાઇટના થાંભલા નીચે કોર્ટની બાજુમાં એક કોલ આવ્યો કે મગર આવી ગયો છે. તો રેસ્ક્યુ સેન્ટરમાં ફોન આવતા અમે તરત આવ્યા ઘટના સ્થળે, મગર રેસ્ક્યુ કરી લીધેલો છે, 5 ફૂટનો છે. એક જીઈબીની લાઇટ કરવા માટે ઉપર એક થાંભલે ચડ્યા હતા, નીચે કંઈ મગર જોવા મળે છે.
दरअसल इन दिनों विश्वामित्री नदी का पानी भर जाने से नदी के मगरमच्छ पूरे वडोदरा शहर में देखने मिल रहे हैं, जिससे लोगों में डर का माहौल है। साथ ही मगरमच्छ का रेस्क्यू ऑपरेशन भी लगातार जारी है।
અહીંયા નવલખી કંપનીમાં અમારે જીબી એમજીસીએલની ખાડો ખોદવાની કામગીરી અહીંયા આવતા તો મગર સામે જુઓ એટલે અમે ગભરાઈ જાય અને દૂર નીકળી ગયા. પછી રેસ્ક્યુ ટીમને નંબર શોધીને ફોન કર્યો, એ આવ્યા ને એમણે મગર પકડી લીધો. અમે અહીંયા આગળ બાજુમાં જ હતા, અમારા સાઈડ પર કામ કરતા હતા.
गुजरात के सूरत में बीती रात हुए बवाल के बाद पुलिस ने संपूर्ण रूप से काबू पाकर जनजीवन सुचारू कर दिया है। गुजरात के सूरत के सैयदपुरा में बीती रात वरियावी बाजार का राजा पर रिक्शा में आए कुछ लोगों ने पथराव किया था। करीब 9:30 बजे रिक्शा में आए 2 नाबालिग और 4 बालिग लोगों ने प्रतिमा पर पथराव किया, जो अल्पसंख्यक समुदाय के होने की जानकारी मिली है। मामले की खबर फैलते ही हजारों की संख्या में गणेश भक्त सैयदपुरा पुलिस चौकी पहुंचे और थाने का घेराव कर कानूनी कार्यवाही की मांग की। इस दौरान कई जगह पथराव और वाहनों और ठेलों में तोड़फोड़ की घटनाएं भी सामने आई, जिस पर पुलिस ने 3-4 घंटों की मशक्कत के बाद काबू पा लिया। इस मामले करीब 27 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। रात 9:30 बजे घटी इस घटना में करीब 2 बजे तक स्थिति को सुचारू कर लिया गया। 4.5 घंटे तक उपद्रवियों के साथ साथ दोनों कौम के लोग सड़कों पर उतर आए और जमकर हंगामा होता रहा। लेकिन सूरत की police commissioner doctor Anupam Singh Gehlot और उनकी पुलिस फोर्स ने फौरन हालातों पर काबू पा लिया और आज सुबह चुस्त पुलिस बंदोबस्त के बीच सैयदपुरा में वरियावी के राजा की आरती भी की गई है।
यहाँ पर टोटली शांतिपूर्ण स्थिति है। पुलिस का 150 पुलिस का बंदोबस्त है, 25 अधिकारी अभी है यहाँ पे, डीसीपी कक्षा के 3 अधिकारी है और फुट पेट्रोलिंग करके पूरा एरिया को हमने डोमिनेट किया है और ड्रोन सर्वेलेंस भी चल रहा है और सूरत की ये जनता को हम शांति की अपील कर रहे हैं। त्यौहार एकदम शांतिपूर्ण तरीके से होंगे। हमने टोटल 27 जो आरोपी है उनको डिटेन भी कर लिए है और यहाँ संपूर्ण शांतिपूर्ण स्थिति है अभी।
यहाँ का जनजीवन भी सुचारू कर दिया गया है और समूचे इलाके में पुलिस बंदोबस्त तैनात कर दिया गया है। गुजरात में इन दिनों सरकार के खिलाफ पनप रहे असंतोष के बीच मनाए जा रहे गणेश उत्सव में इस तरह की घटना से कई तरह के सवाल उठ रहे हैं, लेकिन फिलहाल मामले पर संपूर्ण रूप से काबू पा लिया गया है।
गतरोज एक गणेश जी के पंडाल में दो तीन वो लोग आए थे पत्थरबाज, उन्होंने पत्थर फेंका था और यहाँ तनावपूर्ण माहौल हो गया था, लेकिन पुलिस ने तात्कालिक उनको अरेस्ट कर लिया और फिर जो माहौल हुआ वहाँ पे पूरी सिटी की पुलिस पहुंच गई और सब जो माहौल है उसको एकदम कंट्रोल में कर लिया। अभी माहौल एकदम शांतिपूर्ण है, सभी लोग अवर जवर कर रहे हैं, सभी लोग इधर उधर घूम रहे हैं और 200 से 250 पुलिस अधिकारी और कर्मचारियों का बंदोबस्त चालू है और ये स्थिति शांतिपूर्ण है। मैसेज ये है कि सभी लोग जो अपना त्योहार है शांति से उसको मनाए और ऐसी कोई अफवाह वगैरह में पड़े नहीं और शांति से अपना काम करे और मस्त गणेश जी का उत्सव है, जो भी उत्सव है उनको मनाए।